नमस्कार friends, welcome to our YouTube channel Insights by P K Varshney. Today we will discuss about the very one interesting point, one nation one tax, no income tax. हर एक के दिमाग में यह आता है कि हम इतने सारे Tax देते हैं, Income Tax भी देते हैं, दूसरे Tax भी देते हैं, तो क्या हमारे देश में केवल एक ऐसा Tax सिस्टम नहीं होना चाहिए या और Income Tax नहीं लगना चाहिए? क्या ऐसा हो सकता है? दुनिया में बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां Income Tax नहीं लगता है और या Tax लगता है तो बहुत कम लगता है। तो क्या यह प्रोविज़न हमारे देश भारत देश में नहीं हो सकता है? हमारे देश में भी One nation One Tax से और No Income Tax ऐसा सिस्टम होना चाहिए। करंटली ओमान में, Oman is a tax free nation. तो there are the 16 countries in the world where income tax is not levied. तो या लिया जाता है तो बहुत कम लिया जाता है। तो जैसे कि दुबई है, Qatar, Bahama, Brunei, Morocco, Panama etcetera. तो Income Tax ख़त्म करने से क्या देश और पब्लिक का भला होगा? Will abolishing income tax be benefited to the country और the peoples? तो Income Tax को क्या ख़त्म कर देना चाहिए? जब Income Tax ख़त्म कर दिया जाता है जाएगा तो लोगों के पास खर्च के लिए जो है पैसे ज़्यादा बचेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग कर पाएंगे। इक्विटी मार्केट में भी वो इम्प्रूव होगा। India के बहुत सारे Tax पेयर ऐसे हैं, वो ऐसी जगह में चले गए हैं जहां कर की Tax नहीं लगता है या बहुत कम Tax लगता है, जैसे सिंगापुर है, दुबई हुआ। तो Tax चोरी रोकने के लिए गवर्नमेंट को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट Tax को ईजी कर देना चाहिए और Income Tax को ख़त्म कर देना चाहिए। Remember that more expanded economy ज़्यादा इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट Tax कलेक्शन के मौके उपलब्ध कराती है। Income Tax यदि हम ख़त्म कर देते हैं तो हम उन लोगों को भी अट्रैक्ट करेंगे who needed a lower tax system and better market. In response वो लोग क्या करेंगे, वो इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन भी लाएंगे। तो more digitalization, easy GST process होना चाहिए so that less people possibility of the tax evasion. Central government को सब्सिडी भी देनी चाहिए इस मामले में, क्योंकि अधिक सबसे अधिक जो है सब्सिडी डिसएडवांटेज पर्सन्स को से, या सेक्शंस को उनको मिलनी चाहिए। नो डाउट कि जब Income Tax ख़त्म कर दिया जाएगा तो रेवेन्यू will be affected. तो गवर्नमेंट इसको किसी ना किसी तरीके से किसी भी वस्तु के दाम बढ़ा करके उसकी भरपाई कर सकती है। गवर्नमेंट डाटा के अनुसार ओनली 6.2%, डाटा को ध्यान से सुनिए, ओनली 6.2% लोग जो है Tax भरते हैं। और हमारे देश को आज़ाद हुए इतने साल हो गए और इतने सालों के बाद भी ये जो Tax का जो 6.2 परसेंट अभी तक है, वो डबल आंकड़ा डबल में नहीं आता है। तो उसको केवल 6.2 परसेंट Tax देते हैं, बाकी जो लोग क्या करते हैं Tax क्राइटेरिया में नहीं आते या Tax अवेजन करते हैं एवेजन करते हैं, चोरी करते हैं यानी कि। तो अधिकतर लोग जो है Tax इसलिए नहीं देते हैं क्योंकि उन्हें रेस्पॉन्सिबिलिटी Tax अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी निभाने का रिवार्ड जो है बहुत कम मिलता है। बहुत ही कम Tax पेयर जो होंगे, जो अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में भेजते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं, और उनकी संख्या भी बहुत कम होगी जो कि गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट को यूज़ करते हैं, जबकि ये सब चीज़ें उनके पैसे से ही तो चलती हैं। अधिकतर Tax पेयर अपने ट्रीटमेंट के लिए प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटी का सहारा लेते हैं, ट्रांसपोर्टेशन के लिए प्राइवेट गाड़ी यूज़ करते हैं, बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं, फैक्ट्री, ऑफिस, घर सभी के लिए जो सिक्योरिटी की ज़रूरत होती है वो अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी का यूज़ करते हैं, पीने के पानी के लिए प्राइवेट एजेंसी और वेंडर को पैसे चुकाते हैं, सांस इवन सांस लेने के लिए भी वो एयर प्योरीफायर का पेमेंट करते हैं, बिजली के बैकअप के लिए भी पैसे चुकाते हैं। ये सब जो हैं हमारे भारतीय Tax सिस्टम के ही तो पेच हैं। हमारे सिस्टम जो India का सिस्टम है उसी में ये सारे पेच आ गए। पहले तो वो Tax देते हैं कि ताकि गवर्नमेंट रिसोर्सेज वो अच्छी तरीके से चल सकें, इसके बाद वो पैसे देते हैं प्राइवेट सेक्टर को, सो that कि जो गवर्नमेंट फैसिलिटी हैं जो उनमें जो कमियां हैं उसे पूरा किया जा सके। हमारे देश के Tax सिस्टम की विडंबना देखिए कि एवरेज मिडिल पर्सन जो इनकम पर्सन होता है, एवरेज मिडिल इनकम पर्सन, वो Income Tax तो देता है, लेकिन एक मिलियनर जो फार्मर है वो Tax नहीं देता। हम फार्मर्स के अगेंस्ट में नहीं, लेकिन हम एक Tax की विडंबना के कॉन्सेप्ट के बारे में चर्चा कर रहे हैं। और मिडिल मैन को यदि Tax देने में देरी हुई है तो डिपार्टमेंट का उसे गुस्सा, पेनल्टी भी झेलनी पड़ती है। और क्योंकि मेहनत तो सभी करते हैं, जब सभी मेहनत करते हैं तो सभी को Tax देना चाहिए, फिर ये पार्शलिटी क्यों? ये पार्शलिटी नहीं होनी चाहिए। एक डेवलपमेंट डेवलपिंग इकोनॉमी में यह आर्गूमेंट देना भी सही है कि स्टेबल जिनकी इनकम है या जिनकी फिक्स्ड इनकम है उनको वंचितों की मदद भी करना चाहिए और उन्हें उन्हें कोऑपरेट भी करना चाहिए। इवन जो है Tax पेयर को ये लगता है कि उनके बदले में उनकी उनके उसके बदले में यानी कि Tax के बदले में उसको मिल क्या रहा है, हेल्थ के लिए क्या मिल रहा है, एजुकेशन के लिए क्या मिल रहा है, पब्लिक यूटिलिटी सर्विस के लिए उसे क्या मिल रहा है। बहुत सारे Tax पेयर को तो ये लगता है कि गवर्नमेंट हमारे Tax के पैसे का जो है सही तरीके से इस्तेमाल भी नहीं कर पाती है, हमारे Tax के पैसे का मिसयूज होता है और पॉलिटिकल यूज़ भी हो रहा है। चाहे अमीर हो गरीब हो, जो Tax नहीं देते हैं सब मजे में है।
तो ये जो माइंड में पड़े हुए हैं आम लोगों के, ये सब चीज़ें ये कौन दूर होनी चाहिए। सरकार को, Tax पेयर को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए। गवर्नमेंट ऐसी प्लानिंग करे जिससे Income Tax जो है देश में ख़त्म हो, केवल डायरेक्ट या इनडायरेक्ट Tax ही एक चलता रहे, One nation One Tax एक हो। हम देश में इस विषय पर चर्चा ज़रूर होनी चाहिए कि ये चीज़।